Hello everyone, welcome to my channel. मेरा नाम पूजा राय है और मैं आप लोगों को अंगरखा बता रही हूँ। तो ये एक फोल्ड ही, एक पेज ही है और इसे हम चार फोल्ड में फोल्डिंग करेंगे। जिस तरीके से फ्रॉक की हमने कटिंग बताई हुई है उसी तरीके से इसके भी कटिंग हमें करनी है। तो हम लेंगे कंधा चार इंच और ये भी लेंगे हम दो इंच, गला भी दो इंच और कंधे के लिए भी दो इंच। और यहाँ से हो गया पाँच इंच हमारा गला और पाँच इंच की हम बाजू भी बना लेते हैं क्योंकि बच्चे के लिए है। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हो तो गला आप छः इंच कर सकते हो और पाँच इंच का ये ही बगल वाला आपका पाँच इंच ही रहेगा। और ये चीज़ गोल सा बना लेंगे हम। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि अंगरक्खा की कटिंग आपको कैसे करनी होती है। तो खोल लेंगे हम, खोल के दिखाएंगे तो आपको जल्दी से समझ में आ जाएगा। तो थोड़ा सा तिरछा होता है तो ये चीज़ आप ध्यान दें। तो यहाँ पे एक इंच है बीच में और छः इंच नीचे तक आना है हमें। तो कंधे के बीचों बीच ही हमें लाना है इसे। और यहाँ पे अगर हमारा पाँच है तो यहाँ पे हम छः लगा रहे हैं। आम तौर पर अगर आप कपड़े पे लगा रहे हो तो सात इंच तक आप लगाएं, क्योंकि दो इंच या डेढ़ इंच आपका डिस्टेंस चाहिए। तो ये पेज है तो हम छः इंच ही लगा रहे हैं। कपड़े में अगर आप लगा रहे हो तो प्लीज़ दो इंच लगाएं और उसको सिलने में, पैपिन बनाने में वो अच्छे से कवर हो जाएगा। तो इसे हम सीधा करेंगे क्योंकि बीच से हमें कट नहीं करना है और हमें साइड से कट करना है। तो ये देखिए, बिल्कुल इस तरफ से अगर हम बताते तो थोड़ा आपको दिक्कत होता, लेकिन पूरा खोल करके बताएंगे तो आसानी होगा आपको। उसके बाद आपको कटिंग कैसे करनी है, जैसे आप निशान लगाएं वैसे ही आपको कटिंग भी करनी है। किसी भी तीन साल की, चार साल की बच्चियों के लिए आप आराम से यही मेजरमेंट सिल सकते हो। और गला आप चार इंच ही रखें, बच्चों का गला चार इंच बहुत है। आप बड़ों का अगर सिल रहे हो, चौदह साल की लड़कियों का या चौदह साल से ऊपर का, तो आप पाँच इंच और छः इंच, जिस हिसाब से उनका आगे का गला हो आ, उस हिसाब से आप सिल सकते हो। तो पीछे वाले को हम निकाल के अलग कर लेंगे बिल्कुल ही, और आगे वाले की ये कटिंग हम करेंगे। अंगरखा आप इस अंगरखा को आप जैसे कि लेडीज़ भी पहन सकती हैं और जेंट्स भी पहन सकते हैं, जैसे कि डांडिया वगैरह में, तलवारबाजी में, ये सारी चीज़ें, ये राजपूत ड्रेस ज़्यादातर इसे कहा जाता है, राजपूती ड्रेस। और ये देखिए इस तरीके से अंगरक्खा की कटिंग हो जाती है। अब इसकी हम पाइपिंग बनाएंगे, पाइपिंग से इसकी पूरी फिनिशिंग देंगे। अब इसका हम नीचे से नीचे वाला कटिंग कर लेते हैं।
और चाहे तो आप इसको चढ़ा के भी सिल सकती हो या फिर आप दूर भी सिल सकते हो, वो आपके ऊपर है कि आप कैसा सिलना चाहते हो। तो ये दो पेज है मेरा, फुल पेज दो पेज ही है। तो इसे हम कटिंग कर लेंगे क्योंकि हमें पूरा घना चुन्नट चाहिए, क्योंकि अंगरखे में जितना ज़्यादा चुन्नट होगा उतना अच्छा ही लगेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में अंगर अंगरखा सूट भी बता देंगे और अंगरखा अम्ब्रेला भी, तो वो आप अपने हिसाब से जैसा सिलना हो वैसा सिल सकते हो। एंड चार पार्ट हैं, ये देख सकते हो। दो दो पार्ट हम एक एक में चुन्नट लगाएंगे ताकि बहुत ही अच्छा सा चुन्नट और अंगरखा फ्रॉक भी बन जाए हमारा। तो ये आप फोल्ड कर सकते हो। ये हमारा दस इंच है। दस इंच का फोल्ड आप पैपिन कभी भी निकालिए तो ऐसे करके ही निकालिए। पैपिन में थोड़े से ताने बाने अलग होते हैं, आपको कपड़े में खिंचाव चाहिए होता है, तो खिंचाव अगर रहेगा तभी आपका पैपिन अच्छे से बन पाएगा किसी भी कपड़े में। अगर आप थोड़े से कपड़े के डायरेक्शन बदल देते हो तो वो तनने लगते हैं और डायरेक्शन चेंज होने के बाद ही वो टाइट लगते हैं, जो कि नहीं तनते। तो ये हमारा पैपिन बनाने का तरीका है और इससे कपड़े तनते हैं और पैपिन आपका अच्छे से बन जाता है। कभी भी सीधा कपड़ा काट करके पैपिन बनाने की कोशिश मत करिएगा, क्योंकि आपकी डोरी पूरी उलट जाएगी, बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए और हमारे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को भी हिट कर दें और नोटिफिकेशन दबा दें ताकि सारी वीडियो आप तक पहले पहुंच जाए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सिलाई।